हरियाणा के सोनीपत का कुख्यात गैंगस्टर काला जठेड़ी जब छह घंटे के लिए tiharjail से बाहर निकला तो उसकी विरोधी खेमे में खलबली मच गई थी। सूत्रों के मुताबिक काला जठेड़ी की हत्या करने के लिए उसके विरोधी गैंग के बदमाश आए दिन मौके की तलाश में रहते हैं। ऐसे में जब गैंगस्टर काला कल जेल से छह घंटे के लिए बाहर निकला तो उसके विरोधी गैंग भी एक्टिव हो चुके थे। दरअसल वीरवार को गैंगस्टर काला जठेड़ी ने अपनी मां का अंतिम संस्कार किया। मां के अंतिम संस्कार में शामिल होने के लिए काला जठेड़ी को कोर्ट ने छह घंटों की पैरोल दी थी, जिसके बाद काला जठेड़ी को कड़ी सुरक्षा के बीच दिल्ली से हरियाणा के सोनीपत लाया गया। मां के अंतिम संस्कार के बाद गैंगस्टर काला जठेड़ी को कड़ी सुरक्षा में सोनीपत से वापस दिल्ली के tiharjail भेजा गया। अंतिम संस्कार के दौरान पूरे गांव में पुलिस की कड़ी सुरक्षा मौजूद रही। जब गैंगस्टर काला जठेड़ी सोनीपत पहुंचा तो दिल्ली पुलिस के साथ हरियाणा पुलिस और एसटीएफ के जवान गांव में चप्पे चप्पे पर मौजूद रहे। भारी पुलिस बल के साथ काला जठेड़ी ने अपनी मां का अंतिम संस्कार किया। इसके बाद उसे वापस दिल्ली के tiharjail ले जाया गया। वीरवार को ही गैंगस्टर संदीप उर्फ काला जठेड़ी की मां कमला देवी का पोस्टमार्टम सोनीपत के सिविल अस्पताल में हुआ, जिसके बाद उनके शव को सोनीपत के जठेड़ी गांव पहुंचा दिया गया। उधर गैंगस्टर काला जठेड़ी को कोर्ट ने 11 बजे से लेकर 5 बजे तक ही इजाजत दी थी। आपको बता दें कि संदीप की मां ने दवा समझकर कीटनाशक पदार्थ निगल लिया था, जिसके चलते उनकी मौत हो गई और पोस्टमार्टम रिपोर्ट में भी अभी तक कुछ ऐसा निकलकर सामने नहीं आया है। जानकारी के मुताबिक काला जठेड़ी की मां कमला देवी बीमार चल रही थी। धोखे से ही उन्होंने दवाई समझकर कीटनाशक पदार्थ खा लिया, जिसके बाद उनकी हालत बिगड़ने लगी और फिर उन्हें नजदीकी प्राइवेट हॉस्पिटल लेकर जाया गया, जहां पर इलाज के दौरान उनकी मौत हो गई। अब सवाल उठ रहा है कि काला जठेड़ी की मां ने कीटनाशक दवा धोखे से खाई या फिर किसी ने खिलाई। पुलिस इस सवाल के जवाब खोजने में लगी हुई है। गैंगस्टर काला भले ही tiharjail वापस पहुंच चुका है, लेकिन उसके विरोधी गैंग के बदमाश आए दिन इस ताक में रहते हैं कि कब उन्हें गैंगस्टर काला या फिर उसके किसी भी सिंडिकेट के मेंबर उसकी जद में आए तो वो अपने आकाओं के हत्या का बदला ले सकें।